नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Happy Investors के इस नए एपिसोड में। सबसे पहले आपके लिए डिस्क्लेमर, आज बात करेंगे सीमेंट सेक्टर के एक बहुत ही बढ़िया फंडामेंटल वाले स्टॉक की, ठीक है। सीमेंट सेक्टर का मैं स्टॉक लेकर के आया हूँ, आपने उसके प्रोडक्ट के बारे में भी सुना होगा, बहुत ही फेमस नाम है और फंडामेंटली मुझे ये स्टॉक काफ़ी स्ट्रॉन्ग नज़र आ रहा है दोस्तों। अभी 52 वीक्स हाई 500 के आसपास टच करके आया है ये स्टॉक और अभी 500 के थोड़ा सा नीचे ट्रेड कर रहा है, ठीक है। और फ्यूचर मुझे इस स्टॉक का फंडामेंटली अगर देखा जाए तो काफ़ी अच्छा लग रहा है, स्टॉक फंडामेंटली काफ़ी साउंड है, ठीक है। तो बात करते हैं बिना देर करते हुए उस स्टॉक की, ठीक है, जो मैं आपके लिए लेकर के आया हूँ। बहुत ही ज़बरदस्त स्टॉक है फंडामेंटल के हिसाब से देखा जाए तो। दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं स्क्रीन पर स्टॉक का नाम है JK Lakshmi Cement, ठीक। JK Lakshmi Cement, आपने इसके प्रोडक्ट के बारे में सुना होगा, इसके सीमेंट सेक्टर में काम करता है, सीमेंट की कंपनी है, ठीक है। और क्या करेगी, सीमेंट का नाम से ही पता चल रहा है। और JK Lakshmi Cement आपने सुना भी होगा मार्केट में, ठीक है, बहुत ही फेमस नाम है। और इसके अगर हम बाकी फाइनेंशियल्स की बात की जाए तो चलिए सबसे पहले fundamental analysis money control के हिसाब से देख लेते हैं, ठीक है, जो लेटेस्ट हमें अवेलेबल हो रही है वो। तो चलिए सबसे पहले जानते हैं इसकी स्ट्रेंथ के बारे में। आपको आपको वीडियो फुल स्क्रीन में कर दीजिएगा ताकि अगर आपको अच्छे से दिखाई दे, ठीक, सारी पूरी डिटेल अच्छे से आप देख पाए। अगर वीकनेस की बात बाद में करेंगे, लेकिन स्ट्रेंथ की मैं बात कर देता हूँ अभी। स्ट्रेंथ अगर देखा जाए तो कंपनी की ही पंद्रह स्ट्रेंथ है इनके अंदर और टाइम टू टाइम ग्रोथ हो रहा है, स्ट्रॉन्ग एनुअल ग्रोथ है। बाकी आप देख सकते हैं मनी कंट्रोल पर जाकर भी आपको बहुत अच्छा खासा डेटा मिल जाएगा इस कंपनी के रिलेटेड। JK Lakshmi Cement नाम है कंपनी का। अब क्वार्टरली ग्रोथ हो रहा है नेट प्रॉफिट का, नेट प्रॉफिट का ईयर ओवर ईयर ग्रोथ हो रहा है और रेवेन्यू भी इंक्रीज़ हो रहा है पिछले तीन क्वार्टर से, जो कि एक बहुत ही पॉजिटिव साइन है दोस्तों, ठीक है, पॉजिटिव है साइन। और कंपनी के अगर कैशेस की बात की जाए तो नेट कैश का भी इम्प्रूवमेंट आ रहा है पिछले दो साल से। बुक वैल्यू प्रमोटर की प्लेजिंग आप देख लीजिए दोस्तों, ज़ीरो प्लेज्ड प्रमोटर, ठीक है, ज़ीरो प्रमोटर प्लेजिंग है। एफ आई आईज ने अपने इंक्रीज़ की है होल्डिंग एफ आई आईज का, इसमें अभी अच्छा खासा इंटरेस्ट बढ़ रहा है इस स्टॉक में, अच्छी बात है ये, पॉजिटिव पॉइंट। एक और रिसेंटली रिजल्ट में भी ग्रोथ दिखने को मिला है, 52 वीक हाई के पास ट्रेड कर रहा है स्टॉक और स्टॉक ने एक महीने में, ठीक है, एक महीने में 20% का रिटर्न दिया है अपने इन्वेस्टर्स को। बहुत बड़ी बात है ये दोस्तों, 20% का invest एक महीने में बहुत ही अच्छा रिटर्न होता है Stockmarket में, ठीक है। और अच्छी खासी टेक्निकली देखा जाए तो भी आप देख सकते हैं टेक्निकली भी अच्छा खासा स्ट्रॉन्ग मोमेंटम बता रहा है ये स्टॉक। अब बात करते हैं वीकनेस इसकी, ठीक है। वीकनेस की बात करें तो वीकनेस आप देख करके हैरान हो जाएंगे दोस्तों। वीकनेस इस कंपनी की अगर देखा जाए तो तो वीकनेस आप जैसा कि स्क्रीन पर देख रहे हैं, बिल्कुल भी वीकनेस नहीं है इस कंपनी में। जैसे कि स्टेट डेटा के हिसाब से देखा जाए तो अभी बिल्कुल वीकनेस ज़ीरो बता रहा है, ठीक है। ये बहुत ही कम स्टॉक्स ऐसे होते हैं जहाँ पर ज़ीरो वीकनेसेस होती है, ठीक है। और मार्केट का लीडर तो नहीं करेंगे, लेकिन मार्केट के टॉप मोस्ट ब्रांड में से एक है JK Lakshmi cement, cement sector का, ठीक है। बाकी बात करते हैं जेके लक्ष्मी सीमेंट के शेयर होल्डिंग पैटर्न की। तो अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न की अगर हम बात करें तो आपको दिखाई दे रहा होगा दोस्तों कि प्रमोटर की 46% होल्डिंग है, 9% होल्डिंग, 9 से 10% होल्डिंग है किसकी, एफ I I की, एफ I P I की, ठीक है। और इंस्टीट्यूशन इंश्योरेंस कंपनी ने भी इनका अच्छा खासा स्टेक बाई करके रखा है, अपनी होल्डिंग बढ़ाई भी इंश्योरेंस कंपनी ने, आप जैसा कि देख सकते हैं इंश्योरेंस कंपनी ने अपना होल्डिंग बढ़ा दिया है पिछले क्वार्टर के हिसाब से, ठीक। म्यूचुअल फंड ने अपना होल्डिंग रखा है 16% 17% के आसपास। दूसरे डी I S ने भी अपना होल्डिंग रखा है अच्छा खासा। और retail Investors के लिए देख सकते हैं दोस्तों बहुत ही कम, बहुत ही कम परसेंटेज अवेलेबल है retail Investors के लिए, ठीक है, और बाकी नॉन इंस्टीट्यूशनल्स के लिए। तो बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का स्टॉक फंडामेंटली मुझे अभी के हिसाब से नज़र आ रहा है दोस्तों, ठीक। बाकी बात करते हैं दूसरे पैरामीटर्स की हम यहाँ पर। तो पैरामीटर दूसरे की बात करते हैं, फटाफट मैं वीडियो कंप्लीट करने की कोशिश करूँगा, ठीक है, ताकि अच्छा अच्छा और छोटा वीडियो बने। बाकी अगर आपको वीडियो ऐसे ही अपडेट्स चाहिए तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं अच्छे अच्छे स्टॉक्स के अपडेट्स और रिकमेंडेशंस के लिए। कस्टमर डिमांड और व्यूअर्स डिमांड, ऑडियंस डिमांड पर भी हम वीडियोस बनाते हैं। आपने हमारा वो वीडियो ज़रूर देखा होगा, नहीं देखा तो एक बार देख लीजिए इंडिया बुल्स और बिरला सॉफ्टवेयर के रिलेटेड, ठीक है। ये रहा उसका हेडिंग, ठीक, आपको नज़र आ रहा होगा। ये थंबनेल से हमने वो वीडियो पोस्ट किया था, तो आप चाहे तो उस वीडियो को भी देख सकते हैं। उसमें मैंने इंडिया बुल्स और बिरला सॉफ्टवेयर को कवर किया है कस्टमर डिमांड ऑडियंस डिमांड पर, ठीक, कस्टमर और ऑडियंस डिमांड पर मैंने कवर किया है। अब बात करते हैं ऑडियंस डिमांड के बाद वाले वीडियो की, जिसमें JK Lakshmi cement cover हो रहा है। हमने शेयर होल्डिंग पैटर्न देख लिया। अब बात करते हैं उसके और सारे पैरामीटर्स की। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर इनका जो सेल्स है, सेल्स में काफ़ी अच्छी बढ़ोतरी देखने को मिल रही है, ठीक है। मार्च 2021 का सेल्स सितंबर 2020 से कंपेयर करें तो बाकी नेट प्रॉफिट में भी अच्छा खासा ग्रोथ देखने को मिला है, जैसा कि आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया ग्रोथ देखने को मिला है हमें किसमें, नेट प्रॉफिट में, ठीक। अब बात करते हैं दूसरे और पैरामीटर्स और फंडामेंटल्स की।
तो अगर दूसरे फंडामेंटल्स की बात की जाए तो आपको दिख रहा होगा यहाँ पर पी रेशियो, पी रेशियो भी अच्छा खासा बारह पी की पीवी रेशियो है। और सी ए जी आर ग्रोथ की अगर बात की जाए तो सी ए जी आर ग्रोथ आपको नज़र आ रहा होगा, मैं एक बार जूम कर देता हूँ। सी ए जी आर ग्रोथ है दोस्तों इस कंपनी का आठ प्रतिशत के आसपास, ठीक है। और नेट प्रॉफिट में देखो आप दोस्तों कितना बढ़िया मोमेंटम देखने को मिला है हमें, सीधा फोर्टी टू के से फोर्टी टू से फोर्टी टू से one hundred and thirteen net profit में बहुत ही बढ़िया इंक्रीज देखने को मिला है, एक और पॉजिटिव पॉइंट, ठीक है। और बाकी बात करते हैं इस स्टॉक के दूसरे पैरामीटर्स की। और दो तीन टी रेशियो अगर देखा जाए तो डेप्ट टू इक्विटी रेशियो भी बहुत ही अच्छा है, एक से कम है, ठीक है। पहले पिछली बार से पिछले साल के से कंपेयर करें तो इन्होंने अपना डेप्ट रिड्यूस किया है, ये एक और पॉजिटिव पॉइंट है, ठीक। चलिए दोस्तों बात करते हैं इस स्टॉक के टेक्निकल एनालिसिस की, ठीक। टेक्निकल एनालिसिस कर लेते हैं हमारे Zerodha एप्लीकेशन पर जाकर। Zerodha एप्लीकेशन में अगर आपने अभी तक अकाउंट को नहीं खुलवाया है तो आप फ्री में अकाउंट खुलवा सकते हैं डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पर क्लिक करके, ठीक। बाकी अगर आप फंडामेंटल्स पर चलिए बिना टाइम गवाए आ जाते हैं। अब ये एरिया देखो, ठीक है, ध्यान से ये चीज़ देखना। यहाँ पर ये वाला जो पोर्शन है, यहाँ पर कंपनी ने बहुत ही बढ़िया अच्छा खासा कंसोलिडेट किया था स्टॉक ने, ठीक। और कई बार हमें बाइंग अपॉर्चुनिटीज़ भी दी स्टॉक ने, बार बार इस लेवल को टच कर रहा था और यहाँ से रिबाउंड हो रहा था, यहाँ को टच कर रहा था, यहाँ से रिबाउंड हो रहा था। आई होप आपको अच्छे से क्लियर नज़र आ रहा होगा, ठीक। यहाँ से टच कर रहा था, रिबाउंड आ रहा था, ठीक है। और उसके बाद देखिए क्या मोमेंटम दिखाया है स्टॉक ने, लगातार अपर सर्किट, अपर सर्किट तो नहीं बोलेंगे लेकिन हाँ लगातार अपर ट्रेंड में ये स्टॉक बढ़ा है और अच्छा खासा मोमेंटम दिखा है। सीधा चार सौ से चार सौ नब्बे के आसपास ये पाँच सौ को ऊपर, पाँच सौ के ऊपर टच करके आया है स्टॉक, ठीक है। पाँच सौ दस, पाँच सौ के आसपास ये स्टॉक ट्रेड करके आया है। और उसके बाद अभी ये फोर हंड्रेड नाइन्टी थ्री पर ट्रेड कर रहा है। अगर ये स्टॉक आपको लॉन्ग टर्म के इन्वेस्टमेंट से अगर देखा जाए तो ये अगर आपको चार सौ चालीस या चार सौ पचास के आसपास दिखता है तो आप इसमें invest कर सकते हैं। अभी भी अगर आप चाहें तो एस आई पी के फॉर्म में थोड़ा थोड़ा इन्वेस्टमेंट चालू कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि मैंने फंडामेंटल्स आपको बताया, फंडामेंटल स्टॉक काफ़ी साउंड है, तो आज नहीं तो कल ये आपको रिटर्न तो अच्छा देने की संभावना बढ़ रही है, ठीक है। यहाँ पर चांसेस अच्छा है कि ये रिटर्न आपको फ्यूचर में ज़रूर देगा, एक दो साल में अच्छा खासा रिटर्न देगा ये स्टॉक फंडामेंटल्स स्ट्रॉन्ग होने की वजह से, ठीक। अब बाइंग लेवल्स की बात की जाए तो मैंने आपको बताया साढ़े चार सौ के आसपास अगर ये स्टॉक अवेलेबल होता है तो आप बिल्कुल इसमें बाइंग इनिशिएट कर सकते हैं। अभी भी अगर आप चाहें तो थोड़ा बहुत अमाउंट बाइंग में डाल सकते हैं इस स्टॉक में, ठीक है। ज़्यादा मत डालना, हो सकता है ये स्टॉक आपको, मुझे ऐसा लग रहा है कि बाइंग अपॉर्चुनिटी है, लेकिन अगर आप अभी भी इस पोजीशन पर भी अगर डालना चाहते हैं तो थोड़ा बहुत अगर आप पैसा invest करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। बाकी आप फाइनेंशियल एडवाइज़र से अपने कंसल्ट कीजिएगा किसी भी डिसीजन को लेने से पहले। मैं एक एजुकेशनल पर्पज़ से आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा।
ऐसे ही और वीडियोस के लिए चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो पसंद आए तो लाइक कर सकते हैं। अगर आप सजेशंस किसी स्टॉक पर देना चाहते हैं, ऑडियंस की भी डिमांड, ऑडियंस का स्पेशल एपिसोड भी हम लाते रहते हैं उन स्टॉक्स के रिव्यूज़ के रिगार्डिंग, जैसे कि मैंने बताया इंडिया बुल्स और बिरला सॉफ्ट का। वैसे आप अगर चाहते हैं किसी स्टॉक का रिव्यू तो आप कमेंट सेक्शन में मेंशन कर सकते हैं, हमारी टीम आपको ज़रूर रिप्लाई करेगी। ठीक, आई होप आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। तब तक के लिए मिलते हैं किसी अच्छी वाली और नई वीडियो में, नए एपिसोड में। तब तक के लिए बी अ Happyinvestor, स्वस्थ रहिए, अपनी सेहत का ध्यान रखें और बाय बाय।